Pudina chicken नाम सुन के ही लग रहा है बहुत ही यूनिक एक रेसिपी है, बट बहुत ही ईजी है इसको बनाना। जिन लोगों ने पुदीना चिकन नहीं खाए हैं वो लोग भी एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना। बनाना है बहुत ही आसान और खाना में बहुत ही ज़बरदस्त। अस्सलाम वालेकुम friend, welcome back to my channel. तो ज़्यादा देर न करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर एक किलो चिकन को मैंने बहुत ही अच्छी तरह से धो के साफ़ कर लिया है। अब इसको मैरिनेट करना है। इसके लिए यहाँ पर मैं डेढ़ सौ ग्राम दही डाल रही हूँ। मैं एक किलो की मेज़रमेंट बता रही हूँ, आप लोग कम या ज़्यादा बनाएंगे तो क्वांटिटी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ पर जो है देख सकते हैं, अभी मैं डाल रही हूँ एक चम्मच नमक। नमक जो है आप लोग अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं। हल्दी पाउडर डालना है आधी छोटे चम्मच, जिस चाय के चम्मच घर में नॉर्मल रहता है उस चम्मच के आधे चम्मच, और उसी के साथ लाल मिर्ची पाउडर डालना है। इसको भी हमको एक चम्मच डालना है। आप लोग अपने तीखा के अनुसार लाल मिर्ची पाउडर का इस्तेमाल कर सकते हैं। इन दोनों चीज़ों को बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स करना है। मिक्स के साइड छोड़ना है। उसके बाद जो है एक पेस्ट मसाला तैयार करना है। तो फ्रेंड्स, वीडियो चलते हुए एक रिक्वेस्ट आप लोगों से रहेगी, वीडियो थोड़ा भी अच्छा लगता हो तो लाइक ज़रूर करें, न्यू आए हो तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करिएगा। तो यहाँ पर मैरिनेट हो चुका है। अब जो है इसके लिए मसाला तैयार करना है। इसके लिए मैंने ले लिया है हरा धनिया, चार इंच अदरक का टुकड़ा, बड़े कली पाँच से छः लहसुन की और दस से बारह हरी मिर्ची और पुदीना इसका मेन इंग्रेडिएंट्स। तो यहाँ पर एक बंच मैंने पुदीना ले लिया है, जिसको मैंने अच्छी तरह से साफ़ करके धो के कर लिया है। अब जो है इनका एक पेस्ट तैयार करना है। तो यहाँ पर जो है पाँच काजू डाल के इसका एक बहुत ही स्मूथ सा पेस्ट तैयार कर लेते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पर जो है पुदीना का पेस्ट बिल्कुल तैयार हो चुका है। तो पूरा पेस्ट जो है चिकन के अंदर डाल के बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है और इसको मैरिनेट होने के लिए छोड़ देना है करीबन एक घंटे तक। जितना ज़्यादा मैरिनेट होगा उतना ही टेस्टी चिकन बनेगा। तो दूसरी तरफ यहाँ पर मैं एक कढ़ाई गरम कर लिया हूँ। अभी जो है उसमें डाली हूँ बड़े चार चम्मच तेल। बघार के लिए यहाँ पर डालना है दो दालचीनी का टुकड़ा और तीन से चार इलायची। इलायची के मुंह को थोड़ा सा तोड़ दें, नहीं तो तेल में जाने के बाद इस ये फट जाता है। जैसे ही थोड़ा थोड़ा इसमें से फ्लेवर जैसे ही निकल जाए तुरंत इसके अंदर हमको डाल देना है प्याज। तो तेल जो है बहुत ही अच्छी तरह से पहले गर्म होना ज़रूरी है, उसके बाद ही जो है इसमें बाकी का चीज़ आप लोग डाल सकते हैं। दो बड़े साइज़ का प्याज को यहाँ पर जो है मैं बिल्कुल बारीक रफली चॉप कर लिया है, आप लोग देख सकते हैं। तो इस तरीके का ही आप लोगों को प्याज को चॉप करना है, इससे जो है ग्रेवी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगा। तो अब जो है बहुत ही अच्छी तरह से हाई फ्लेम पे इसको फ्राई करना है जब तक कि इसका कलर इस तरीके का गोल्डन, लाइट गोल्डन ब्राउन ना आ जाए। तो इतना ही लाइट गोल्डन ब्राउन करना ही करना है, इससे ज़्यादा जो है इसमें कलर नहीं लाना है।
अब इसके अंदर डालना है तीन बड़े साइज़ का टोमेटो। यहाँ पर टोमेटो को मैंने स्लाइसेस में कट कर लिया है। टोमेटो को डाल के बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स करें और मिक्स करने के बाद जब तक कि टोमेटो गल ना जाए तब तक हमको टोमेटो को पहले पका लेना है। तो यहाँ पर जो है मैं थोड़ा सा नमक डाल देती हूँ, इससे जो है टोमेटो और प्याज बहुत ही जल्दी सॉफ्ट हो जाएगा। तो आधा छोटी चम्मच में नमक डाल रही हूँ क्योंकि नमक का पहले भी हम लोग इसमें इस्तेमाल किए थे। तो नमक नमक को डाल के अभी जो है मिक्स करना है टोमेटो को और इसको जो है ढकते हुए पकाना है। ढक के इसको करीबन तीन से चार मिनट तक हाई फ्लेम पे पकाना है। तेल में ही इसको पकाना है, इसमें पानी का इस्तेमाल इस ग्रेवी में बिल्कुल भी नहीं करना है। तो अभी जो है इसको ढक देते हैं और मिलते हैं पाँच मिनट बाद। तो यहाँ पर पाँच मिनट हो चुका है और देख सकते हैं आप लोग टोमेटो बिल्कुल सॉफ्ट हो चुका है, टोमेटो बिल्कुल गल चुका है। एक बार बीच में जो है दो मिनट होने के बाद आप लोग चेक करके थोड़ा मिक्स कर लीजिएगा। तो यहाँ पर टोमेटो गल चुका है जैसे ही, तब आप लोगों को जो चिकन हमने मैरिनेट करके रखा था उसको पूरा इसके अंदर डाल देना है। अब जो है चिकन को डाल के हम लोगों को बहुत ही अच्छी तरह से हाई फ्लेम पे इसको पकाते रहना है। इसको सिर्फ अभी हाई फ्लेम पे पकाते हुए, चलाते हुए पकाना है और बाकी का कुछ भी नहीं करना है। देख सकते हैं इस तरीके का मैं हाई फ्लेम का ही पकाऊंगी। अभी थोड़ा थोड़ा चलाते हुए पकाऊंगी और फिर जो है इसको ढक दूंगी और फिर एक एक मिनट बाद जो है इसको खोल के इसी तरीके का चलाऊंगी और फिर इसे ढकूंगी। इसी प्रोसेस को करीबन हमको पंद्रह मिनट तक करना है। तो देख सकते हैं चिकन का कलर भी थोड़ा थोड़ा चेंज हो रहा है। तो इसी प्रकार का जो है चिकन को मिक्स करते जाना है थोड़ा थोड़ा करके और इसको ढक ढक के पकाते जाना है। तो मैं इस तरीके का प्रोसेस जैसे पंद्रह मिनट तक हो जाएगा, उसके बाद जो है पाँच मिनट के लिए इसको मैं ढक के छोड़ दूँगी लो मीडियम फ्लेम पे। तो फ्रेंड्स, वीडियो थोड़ा भी अच्छा लगता हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो देखिए सेम प्रोसेस ही अभी मैं स्टार्ट कर देती हूँ। वीडियो को मैं फास्ट फॉरवर्ड थोड़ा कर देती हूँ तो आप लोग जो है इस तरीके का ही बनाना। अब करीबन यहाँ पर जो है करीबन पच्चीस मिनट हो चुका है। तो देख सकते हैं चिकन से तेल भी बिल्कुल अलग होना स्टार्ट हो चुका है, इसमें से पानी कितना ज़्यादा निकल चुका है। तो आप लोग अगर चाहते हैं तो ग्रेवी इस तरीके का भी रख सकते हैं या फिर आप लोग ग्रेवी को थोड़ा ड्राई भी कर सकते हैं। तो चिकन को इस तरीके का बना के एक बार ज़रूर देखिए, इसको पराठा, चावल, नान सब भी के साथ ये Pudina chicken जाता है। बहुत ही ज़बरदस्त स्वाद, पुदीना का एक अलग ही फ्लेवर रहता है, बहुत ही टेस्टी। तो चलिए इसको जो है गर्मा गर्म सर्व कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो कैसा लगा कमेंट पे ज़रूर बताइएगा, कौन सा वीडियो देखना चाहते हैं वो भी बताइएगा। मेरे चैनल पे चिकन की बहुत सारी अलग अलग रेसिपीज़ हैं, अगर आप लोग नहीं देखा है तो ज़रूर से देख सकते हैं। तो देख सकते हैं ना, देख के ही मुंह में पानी आ रहा है, बहुत ही ज़बरदस्त टेस्ट। तो चलिए फ्रेंड, आज के लिए बस इतना ही। अल्लाह हाफिज़, मिले।